आज मैं अपने इस वीडियो में बहुत ही आसान and simple cooking tips लेके आई हूँ जो हर लेडिस को मालूम होने चाहिए यह cooking tips आपके वक्त भी बचाएंगे और आपके cooking को आसान भी बनाएंगे और हाँ friends आप मेरे चैनल को subscribe कर दे and bell icon को click कर दे so that आपको मेरे latest वीडियो के notification मिल जाएं और अकर वीडियो अच्छी लगे तो like भी कर दे ओगे चलिए start करते हैं hot pot में गरम रोटियां ज्यादा वक्त तक गरम रहे इसके लिए एक simple सा उपाई करें आपको करना है कि hot pot में पहले आप गरम पानी डाल कर इसको बन कर दे और 10 मिन तक यूँ ही रहने दे 10 मिनिट के बाद इस गरम पानी को फेक दे और hot pot को ड्राय सुखा ले इसके बाद इसमें आप अगर गरम रोटीना खेंगे तो ज्यादा वक्त तक ये गरम रहेंगे और fresh रहेंगे जब भी पत्दगोबी के सबजी बनाते हैं तो इसे इसमेल आती है इसे इसमेल से बसने के लिए उसमें तेजपत्ता एड़ कर दे इसे बंदगोबी के जो इसमेल है थोड़ी कम हो जाएगी जीरे और धन्या इसे हलका भून कर ड्राइपीस ले और जब भी सूखी सब्जी बनाएं तो इस ड्राइपीस से मसाले को इसमें डाले इसे सब्जी में की खुश्बू बहुत अच्छी आएगी ड्राइप फ्रूट्स को अगर काटने में थोड़ी दिक्कत हो रही है तो ड्राइप फ्रूट्स को काटने से पहले अराम सी ये कट जाए इसके लिए काटने से पहले एराउन एक घंटे पहले ड्राइप फ्रूट्स को फ्रीज में रखें एगंटे बाद जब आप इसे काटेंगे तो यह बिल्कुल आसानी से कट जाएगी लौकी या तुराई अगर ऐसी कोई सब्जी बना रहे हैं तो इसे पहले धोले देन इसे काटें कुल कि काटने के बाद अगर आपसे धोते हो तो किस सब्जी के पहले से पानी बहुत छोड़ देते अगर बनाते हो तो दो्की अग्याया प्रवाज बहुतने ने इसलिख क्या होता है कनी इसे कटने के ऊज़रा बिद्ग को91 लाउस हो जाते design कि पनीर हम लोग मार्केट से लेकर आते हैं तो वह पुरा एक बार में नहीं बनता हैं कुछ बचा कर रखने से जो बचे पनीर होते हैं अगर उसको फ्रीज में भी रखा जाएं तो भी वह कड़े हो जाते हैं तो योलो कलर के हो जाते हैं तो बचे वे पनीर को फ्रेश रखने के लिए सबसे अच्छा हुपा यही है कि एक बॉल ले उसमें पानी एड़ करें थोड़ा नमक एड़ करें अंदें बचे वे पनीर को उसमें डाल दें पानी का लेवल इतना होना चाहिए कि पनीर पूरी तरह डूब जाए उसमें देन पानी में डूबेवे जो बॉल में पनीर है इसे फ्रीज में रखें इसे पनीर ज़्यादा लंबे समय तक फ्रेश बने रहेंगे ओके फ्रेंड्स इस वीडियो में बस इतना ही नेक्स वीडियो में हाजिर होंगे कुछ नए टिप्स के साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक केर